सभी भाइयों को दीपक शर्मा की तरफ से राम राम नमस्कार। आज की वीडियो में आप भाइयों को दो बाखड़ी भैंसें दिखाएंगे। काफ़ी भाई डिमांड कर रहे थे अच्छी क्वालिटी की जो बाखड़ी भैंसें हैं, अच्छे दूध वाली, तो डिटेल से अंकल जी से जानकारी लेंगे। जो भाई पहली बार चैनल पे वीडियो को देख पा रहा है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे घंटी के बटन को भी दबाए ताकि इन फ्यूचर हम कोई भी नई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप भाइयों को मिलता रहे। तो आगे की क्या कुछ जानकारी है वो अंकल जी। तो अंकल जी नमस्कार, क्या हाल चाल?
नमस्कार भाई दीपक, ठीक हो?
मैं बिल्कुल बढ़िया जी। तो एक बार दोनों भैंसों के बारे में बताएं।
ये चौथे ब्यांत में है।
ये चौथे ब्यांत में अभी बच्चे को जन्म देगी आगे।
नहीं, छह महीने की ब्याई होली और पच्चीस तारीख का टीका दरबार है इसका।
अच्छा जी, 25 तारीख को आपने सिमन रखवाया, छः महीने की आज ब्याई हुई हो चुकी है जी।
हाँ हाँ, चौदह चौदह प्लस दूध है इसका।
14 प्लस दूध आज भी तैयारी का है।
आज भी तैयार है।
पूरे पीक पे कितना निकाल?
पूरे पीछे इक्कीस किलो था, तैयार था।
21 किलो दूध पूरे पीक पे निकाला।
हाँ,
ठीक है जी। तो अभी कौन से सिमन से क्या बिन थी पिछली बार?
पिछले साल तो एच एल डी भी थे।
एच एल डी बी के सिमन से प्रेग्नेंट।
हम्म नहीं, हमने तो गेट तो बाहर काट दिया, हमने भी जान खड़ी।
रिकॉर्ड वगैरह करवाया कहीं पे अंक? अच्छा, रिकॉर्ड वगैरह आप इतना वो नहीं रखते।
हाँ
ठीक है जी। तो एक बार बड़ी भैंस को जो चला के ज़रूर दिखाएं। तो ये देख सकते हैं भाई, इतनी चौड़ी जो पीठ का पशुधन है वो काफ़ी मुश्किल से मिलता है। जो ब्रीडिंग पर्पज़ की जो भैंसें होती हैं, जो ब्रीडिंग में जो हम जिनसे जो अच्छी क्वालिटी, क्वालिटी का जो काफ है वो ले सकते हैं, अच्छी जो भैंसें हैं वो इस तरह देखें भाई, एक बार दिखाना चाहूँगा नज़दीक से। अब लेके आओ आप इसे घुमाओ अब। ये देखें भाई, तो इनका जो डाइट प्लान है वो भी अंकल जी से जानकारी लेंगे, अब बार आप भाइयों को बताएंगे। आज भी 14 बताया कि किस किलो दूध ये देती है। आगे पांचवी बार बच्चा देगी, तो आगे पांचवी बार बच्चे को जन्म देगी।
हाँ, पाँचवीं बार है।
ब्रीडिंग लायक जो पशुधन होता है वो ऐसा ही अब भाइयों को देखने को मिलेगा। तो आगे जी 2 नंबर पे आगे आ जाए अंकल जी, बताएं अब बताएं।
ये ये दूध तो छोड़ने लग रहे हैं।
अच्छा, दूध से हटी है, 6 महीने की प्रेग्नेंट है।
हाँ, छः महीने की प्रेगनेंट है।
ये अपने घर की है?
अर्जुन अर्, नहीं, अर्जुन कुंगड़ की जोटी है।
ये खुद अर्जुन कुंगड़ की है?
खुद नहीं, उसकी एम एम उनतीस।
ये खुद एम उनतीस की है, अपने घर की है या कहीं से लेके?
हाँ, खुद एम उनतीस की नहीं लाए थे जी, झज्जर साइड से।
अच्छा, तो पिछले जो मालिक हैं उन्होंने जानकारी दी है।
हाँ, साढ़े साढ़े उन्नीस किलो दूध वहाँ पक्का तैयार है दूसरे ब्यांत में।
अच्छा, दूसरे ब्यांत में 19.5 किलो रिकॉर्ड करवाया हुआ है, तो कोई डॉक्यूमेंट वगैरह?
हाँ, रिकॉर्ड है इसका। डॉक्यूमेंट तो पिछला ही ले रहे हमने ले, हम तो जोटी देख के ले।
अच्छा ठीक है। तो इनका कहना है कि जो पिछले ओनर थे उन्होंने जानकारी दी थी कि ये खुद है जो वो एम उनतीस की है और उन्नीस साढ़े उन्नीस किलो दूध इसने सेकंड टाइमर थी तब निकाला था।
हाँ, और कटड़ी भी बढ़िया इसके तले वहाँ रख लिया अर्जुन कुंगड़ की।
अच्छा इसके साथ में जो अर्जुन कुंगड़ की कटड़ी थी वो उन्होंने रख ली और ये भैंस आप उनसे ले आए।
कटड़ी थी। छह छह भी नहीं क्या बना।
ठीक है जी। तो ठंड पास कर सकता है कोई भी भाई अगर ख़रीदने का इच्छुक है तो कीमत भी बताना चाहेंगे।
ठंड पास कर सके नहीं कीमत तो बाद में मौके बताओ।
कीमत करेंगे आप मौके पे, क्योंकि जो पशुधन है वो देख सकते हैं भाई, क्वालिटी अभी थोड़ा सा जो धूप भी नहीं है, जो क्वालिटी नज़र आनी चाहिए थी वो नहीं नज़र आ रही अभी।
दोनों दोनों की।
एक बार और मैं दिखाना चाहूँगा, एक बार खोल के दिखाओ भाई, आप दिखाओ एक बार।
बढ़िया
तो युवा साथी हैं भाई ये जो अंकल जी के जो लड़के हैं, ये देख सकते हैं आप इनको भी वीडियो के माध्यम से। और एक बार पशुधन को मैं दिखाना चाहूँगा, जो ब्रीडिंग पर्पज से जो भैंसें रखी जाती हैं, जिनसे अच्छे जो काफ हैं वो हम ले सकते हैं। और 21 किलो दूध इसने अपने पीक पॉइंट पे निकाला था। और एक बार आराम आराम से लेके जाओ भाई, बिल्कुल आराम आराम से। ये देखें ऐसी ऐसी भैंसें भाई अगर मुश्किल से ढूंढने से मिलेंगी।